हेलो दोस्तों आप देख रहे हों साइवर तुरू थे यूटूब चैनल और मैं बहुत करता हूं अपने इस यूटूब चैनल में तो यार आज ना आज का वीडियो जो है वो किसी टॉपिक पर वेश्ट नहीं आज का जो टॉपिक है वो समल मेरा यूटूब चैनल है कि मैं इस पर क्या प्रवाइड करने वाला हूं और कौन कॉन से इस फर कोर्स आयेंगये तो यार जो ये मेरा यूटूब तो उसी के साफ से मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता रहूंगा ठीक है तो इससे होगा क्या मेरा भी इस में फाइदा है कि मैं जो पढ़ रहा हूं या जो मुझे रबढ़ा रहा है वो मैं आप लोगों को बताता रहा हूंगा और इसके साथ-साथ आपका ये फाइदा है कि आपको भी पता चलता रहाएगा कि मलब नौलेज मिलता रहाएगा उससे ठीक है तो बेसिकली हम लोग ना इसी के लिए ये ये यूटूब चैनल स्टार्ट किये हुए है ठीक है और इस पर जो वीडियो अप्लोड होंगे वो कि साइबर के साइबर इंफो वो तो बिल्कुल बेसिक है और इतिकल हैकिंग वो बिल्कुल बेसिक है साथ में जो स्कैनिंग होती है वो तो इतिकल हैकिंग के अंतरगत आती ही है बट जो अधर से कुछ टूल साते हैं उनके बारे में यहां पर बताया जाएगा ठीक है और जो other hacking में होता है like carding carding जो होती बहुत से YouTube चैनल वाले बोलते हैं कि भाई मैं बहुत कार्डिंग सिखा दूँगा लेकिन जो simple बात है कि carding मैं सिखा दूँगा ठीक है तो YouTube कभी भी ऐसे content को allow ही नहीं करता कि आप YouTube पर carding सिखाओ या cracking सिखाओ या direct hacking इसिखाओ YouTube पर जो होता है YouTube पर विल्कुल एक way बताया जाता है कि आपको इस तरह से hacking करना है ठीक है बिल्कुल हम लोग यह नहीं बता सकते कि आपको कैसे hacking करना यह जो है यह offline सिखो या कुछ एक course से जो होते हैं वो purchase करके सिखो लेकिन I think इतने जो मैंने जितने भी देखें like courses इतने बढ़िया हमें लगे नहीं कि उस पर हम लोग सीख सकते हैं कुछ हाँ यह है कि हम लोगों को जो है वो basic overview मिल जाता है कि भाई हाँ इस तरह से होती है उसके बाद तो हमें अपने आप ही कुछ ना कुछ करना पड़ता है ठीक है तो जो hacking है ना simple से बात है कि अगर जो आप अपना knowledge नहीं लगाओगे आप अपना knowledge जो आपने gain किया है उससे आगे नहीं सोचोगे तब तक आप hacking नहीं कर पाओगे है hacking कोई ऐसी चीज नहीं कि मैंने इस तरह से बता दी जो method बता दिया वही work करेगा आरे कुछ जिन्हों बाद ना यार नई technology आएगी वो method हटा दिया जाएगा हमें ना कुछ दूसरा देखना पड़ेगा मलब यहाँ पना एक ऐसा तरीका होता है कि जो कोई भी इंसान कुछ बता रहा है तो यह नहीं है कि वो हमेशा ही काम करेगा हाँ यह है कि उसके बरावर कुछ ना कुछ work तो करेगा उसका कुछ बताया हुआ काम तो करेगा लेकिन यह नहीं है कि वो बिल्कुल वही बिल्कुल काम करेगा कि आज मैंने brute force attack बता दिया इस website पर होगा लेकिन आगे चलकर वो website ना पूरा अपना sub change ही कर दे तो वो नहीं होगा ठीक है तो website hack तो होगी लेकिन जो मैंने तरीका बताया हो सकता है वो liberty उन्हें पता चल जा है उसके बाद वो हटा दे तो ऐसा नहीं कि वो वल्लरेबल है नहीं हो सकता है वल्लरेबल हो कोई ना कोई उसमें कमी हो लेकिन जो मैंने method बताया है वो हटा दिया गया है ठीक है तो उसके लिए हमें सर्च करना पड़ेगा कि भाई कौन सी अब वल्लेबिटी है इसके अंदर तो उसके लिए ना अपना टाइमना विनकुल अलक्स दिमाग लगा ले ठीक है बाकी knowledge तो बहुत से लोगों को होता है लेकिन वो hacking नहीं कर पाते है knowledge तो है लेकिन hacking नहीं कर पा रहे है हाँ छोटी से website मिल जातो उसे isql injection से वल्लारेबल है तो उसे हो सकता है कर ले लेकिन advance अगर जो देखा जाए तो नहीं hack हो होगा ठीक है तो चलो यह हो गई बात कि हम लोग कौन से topic पर बात करेंगे ठीक है और भी है मैंने अपने group पर WhatsApp group जो है मैंने उस पर बताया था कि हम लोग na CTF challenges जो होते हैं वो अभी start करने वाले हैं actually जो CTF challenges हैं वो हम लोग करेंगे हो सकता है लाइव करें या फि प्रूब होती है ठीक है तो अगर जो आप reality में hacker बनना चाहा रहे हो तो आपको ना कोई अपना real system तो देगा नहीं कि भाई मेरा system hack कर ले ठीक है तो उसके लिए ना हम लोग को CTF सो खेलना पड़ता है तो यार CTF सो जरूरी है CTF मेरे ख्याल से और और क्यार सिखाने वाले ह और कुछ लोग ना सोचते कि यहां पर है जो carding है black hat hacking है तो यह कुछ नहीं मिलने वाला ठीक है हम लोग black hat hacking तो सिखाने वाले नहीं और starting में हम लोग हो सकता इतने अच्छे वीडियो content ना उपलब्द करा पाए मलब जितना आप सोच रहे हो कि नहीं हम लोग तुरंती start कर देंगे hacking नहीं ऐसा नहीं होगा आप लोगों को यार पता होगा हो सकता कुछ लोग जानते हो जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं कि एक white hat Rohit के नाम से YouTube चैनल था सायद actually वो मेरे star ही थे और मैंने आज morning में उनका YouTube चैनल सर्च किया subscribe था बट पता नहीं मुझे जाता इसके बारे में info नहीं तो I think उनकी जो link थी उसमें बताया गया कि ये channel जो है इसमें मनलब ये अब नहीं है YouTube पर वो हटा दिया गया ठीक है तो अभी मैंने सर से बात तो नहीं है वो इसलिए YouTube चैनल हटा दिया गया डिलीट कर दिया गया YouTube से क्योंकि वो जो सर्थे वो बहुत अच्छा पढ़ा रहते present time में ठीक है बहुत अच्छा पढ़ा रहते वो reality में hacking ही सिखा रहते वो real hacking सिखा रहते अब YouTube की जो guidelines है उनमें बताया गया कि नहीं भाया hacking आपको बिल्कुल भी नहीं सिखा नहीं मलब hacking का बिल्कुल आप अगर पढ़ा भी रहे हो तो चोटा से practical दो जिससे उन्हें बस इत्ता समझ में आ जाए कि यह hacking हो रही है ठीक है आप बिल्कुल hacking नहीं सिखा सकते ठीक है तो I think sir का मैंने देखा था एक वीडियो था बहुत इसलिए हम लोग सबसे पहले बेसिक काली linux उसके बाद networking networking के बाद अपना सीच का स्टार्ट कर देंगे आफटर one नहीं two के subscribers के बाद क्योंकि उसके बाद ना हम लोगों को channel rank करना start हो जाएगा अगर जो हम पहले ही सिखा देंगे तो मलब सिखाना start कर देंगे तो यह पक्का है कि YouTube जो है वो real hacking को इतना अच्छे से नहीं लेता कि आप सिखाओ भाई hacking की सिखाओ ठीक है तो इसलिए हम लो hacking के बाद हम लोग hacking start करते हैं और 20 में आते रहेंगे hacking के वीडियो ऐसा नहीं के वीडियो ही नहीं आएंगे वीडियो आएंगे लेकिन इतना अच्छे से नहीं आएंगे पहले हम लोग system के बारे में basic जानकारी ले लेंगे like system work कैसे करते फिर networking की networking की मैं पूरी series चलाने वाल और CTF challenges चलते रहेंगे वह hacking के मनलब hacking है तो आपके CTF challenges चलते रहेंगे उससे आप अच्छे से सीख सकते हो लगबग ठीक है उसके बाद हम लोग आगे start करते रहेंगे और एक और भी वात थी कि अगर आप लोग हमारे subscriber हो या subscribe करने वाले हो तो यहार अगर जो आपको कोई भी knowledge है कोई भी छोटा से भी knowledge है ना तो आप यार मेरे साथ share कर दीजेगा या वीडियो बना कर मुझे provide कर दीजेगा हो सकता मैं अपना whatsapp group का link न कोई अगले knowledge मिल जाएगा ठीक है और कुछ मेरे बारे में तो मैं अभी actually मैंने दो साल पूरे hacking में लगाए है ठीक है मैं hacking सीख रहता अभी मैंने just सोचा कि यार चलो hacking का कुछ start कर देते हैं जो मुझे knowledge है वो दे दिया जाए और दूसरा से knowledge भी ले लिया जाए ठीक है और hacking कि अगर जो एक बात और है कि आप मेरा ही चैनल सस्क्राइब कर लो किसी दूसरे का चैनल सस्क्राइब करके नहीं देखने वाले तो ऐसा नहीं है कि मैं सब कुछ सिखा दूगा क्योंकि मैं भी अभी सीखी रहा हूं ठीक है और मैं इत्ता अच्छा नहीं बन सकता जैसे अं है कि मैं उनके चैनल नहीं देखता हूं मैं बहुत बड़ा हो गया हूं ऐसा कुछ नहीं और विशाल सारे फ्ट एक्सपर्ट हो सकता है मैं उसे आप लोगों की बात करा ओंगा एक बार आई थिंग मैं जब बात करूंगा तभी वता पाओंगा क्यों से बात हो पाएगी य तो बाई बाई अगला वीडियो हो सकता जल्दी अप्लोड कर दूँ एक्षिली मुझे टाइम ज्यादा नहीं मिल पाता मेरे पास और भी वर्क होते हैं क्योंकि मैं फ्रीलाइंसिंग कवर भी करता हूं ठीक है तो जल्दी वीडियो यार अप्लोड कर दूंगा ठीक है ओके बाई